Hello students, चलिए, देखते हैं अब अपना next chapter class 7 का, तो class 7 का next chapter देखिए क्या दिया है, multiplication and division of integers, तो integers के बारे में तो आप जानते ही होंगे, integers जो होते हैं वो क्या होते हैं, positive number, negative number, along with zero, it's called integer, ठीक है, this is the definition of integers, So, आपको इस chapter में एक चीज याद रखना है, वो क्या है, कि if plus and plus side equal, then we will get answer plus, ओके, अगर minus और minus रहेगा तो क्या हैगा, plus, plus और minus रहेगा तो क्या हैगा, minus, minus और plus रहेगा तो क्या हैगा, minus, ठीक है, ये चार चीजे आपको याद रखना है, ठीक है, और ये चीजे आपको आपके बुक में भी दिया हुआ है, page number 12 पे, देखिए यहाँ पे, क्या बोला है, इफ पॉसिति आपको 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 आपक first of all come on page number 11 and some activity is given so here look 5 plus 7 is it's directly 12 now look here minus 7 plus minus 12 so minus 7 as it is plus and minus minus 2 okay now minus 7 and minus 2 minus minus plus so your answer is 9 but बड़े डिजिट के सामने क्या कौन सा साइन है minus तो यहाँ पर आजाएगा minus 9 ठीक है अब यहाँ second question देखिए second question में क्या दिया है 10 plus minus 5 so plus minus क्या होगा minus 10 minus 5 now 10 minus 5 equal to 5 and बड़े डिजिट के सामने plus है इसले इसके सामने क्या आजाएगा plus now plus 8 minus 3 and plus 3 so minus और plus minus so 8 minus 3 8 minus 3 5 बड़े डिजिट के सामने plus है इसले क्या आजाएगा plus now minus 4 plus 3 so minus और plus क्या हो जाएगा minus तो 4 minus 3 के आए जाएगा 1 and बड़े डिजिट के सामने क्या है minus तो यहाँ पे क्या आएगा minus ओके, now 6 देखिए plus 8 minus minus 3 so minus minus gets plus 3 now 8 plus 3 11 बड़े डिजिट के सामने plus है इसलिए यहाँ पे क्या आएगा plus ठीक है, तो इस तरह से आपको करना है अब देखिए, यहाँ पे आपको 3 दिया हुआ है ठीक है, तो यहाँ पे minus 6 और यहाँ पे put करेंगे आप 3 तो minus 6 और plus 3 minus 6 plus 3 minus और plus क्या हो जाएगा minus means 6 minus 3 क्या आजाएगा 3 और बड़े डिजिट के सामने क्या है minus तो यहाँ पे आजाएगा minus 3 ओके, नाव put here 3 नाव 4 minus 3 1, ओके, बड़े डिजिट के सामने plus है, इसलिए plus 1 नाव, put here 3 7 plus 3, 10 बड़े डिजिट के सामने plus है, इसलिए यहाँ पे plus, उसके बाद यहाँ पे put करेंगे 3 तो 9 minus 3, 6 बड़े डिजिट के सामने plus है, इसलिए यहाँ पे क्या जाएगा plus नाव 3 नाव, minus 8 plus 3, so plus and minus minus, so 8 minus 3 5 और बड़े डिजिट के सामने क्या है, minus, तो यहाँ पे क्या जाएगा minus, ठीक है उसके बाद next, यहाँ पे put कीजिए 3, तो minus 5, minus 3, तो so minus minus plus, ओके, so 5 and 3 8, बड़े डिजिट के सामने क्या है, minus, तो यहाँ पे क्या जाएगा minus, ठीक है तो इस तरह से ही आपको questions अभी करने है, कुछ भी अलग नहीं है जो हमने अब भी यहाँ पर किया, वही हमें questions में भी करना है, तो आईए देखते हैं, page number 12 पे कुछ activities दे कर रखा हुआ है यह देखे, activity so 5 multiply by 3 5, 3 जा 15, minus, minus, plus 5, 2 जा 10, minus, minus, plus 5 बन जा 5, minus, minus, plus 5, 0 जा 0, minus, 0 के साथ 0 तो हमेशा positive होता है, ठीक है now, 5 means 0 positive नहीं, neutral होता है लेकिन 0 के साथ कोई भी sign नहीं आता minus 5 बन जा, minus 5 इधर plus है, इधर minus तो minus और plus क्या हो जाएगा, minus 5, 2 जा 10, इधर minus है, इधर plus तो plus और minus, minus, okay now 5, 3 जा 15, minus और plus, minus 5, 4 जा 20, minus और plus, minus same here, 6, 3 जा 18 minus, minus, plus तो यहाँ पे plus का sign नहीं भी लगाएगे, तो भी चलेगा ठीक है, 6, 2 जा 12 minus, minus, plus 6 बन जा 6, minus, minus, plus 6, 0 जा 0 6 बन जा 6 तो यहाँ पे plus है, यहाँ पे minus है तो sign क्या हैगा, minus क्यूंकि minus और plus क्या होता है, minus 6, 2, 12 minus और plus, minus 6, 3, 18, minus और plus, minus अब देखिए, plus वाले में क्या होता था हम लोग minus और plus का sign जो बड़े digit के साथ होता था वो लगाते थे, लेकिन multiplication में ऐसा नहीं होता multiplication में हमारा ये theory अपलाय होता जैसे minus minus है तो यहाँ पे plus लगीगा plus minus है तो यहाँ पे minus लगीगा, ठीक है उसके बाद 6, 4 जा 24 माइनस प्लस माइनस ओके, ना 7, 3 जा 21 माइनस माइनस प्लस 7, 2 जा 14 माइनस माइनस प्लस 7 बन्जा 7 माइनस माइनस प्लस 7, 0 जा 0 7 बन्जा 7 माइनस प्लस माइनस seven two जा 14 minus plus minus seven three जा 21 minus plus minus seven four जा 28 minus plus minus ओके, इस तरह से आपको practice set 8 भी करना है तो चलिए अब देखते हैं practice set 8 में क्या करना है हमें यहाँ पर क्या देखा रखा है practice set 8 में multiply ठीक है, तो चलिए multiply करते हैं एक एक question को तो आपका first question क्या दिया हुआ है minus 5 into minus 7 so सबसे पहले हम क्या करेंगे इन दोनों को multiply कर देंगे directly ठीक है 75 जा 35 ठीक है now minus minus plus तो this is your answer ओके now second question देखिए second question क्या दिया है हमे minus 9 into 6 minus 9 into 6 so 9 6 जा 54 here minus here plus so minus plus minus so your answer is minus 54 now third question देखिए your third question is 9 into minus 4 9 into minus 4 9 4 जा 36 so plus minus minus now your fourth question 8 into minus 7 8 into minus 7 8 7 जा 56 plus minus minus okay now fifth fifth question देखिए क्या दिया हो है minus 124 into minus 1 minus 124 into minus 1 so 124 जा 124 minus minus plus okay now sixth question देखिए sixth question क्या दिया है minus 12 into minus 7 minus 12 into minus 7 12 7 जा 84 minus minus plus now seventh question देखिए seventh question क्या दिया हो है minus 63 into minus 7 so minus 63 into minus 7 so अब हम इसे multiply कर लेते हैं 7 3 जा 21 and 7 जा 42 into 42 and 2 44 and minus minus plus okay चलिए आप देखिए eighth question तो eighth question देखिए क्या दिया हो है eighth हमारा last question है minus 7 into 15 minus 7 into 15 so 15 7 जा 105 okay plus minus minus